Hey hello, hope you are doing well और अब अच्छे से अपना रिवीजन और पढ़ाई कर रहे होंगे। देखिए, हम जानते हैं कि kinematics में graph से जो क्वेश्चन आता है वो बहुत ज्यादा आसान होता है और उसका कॉन्सेप्ट अगर अच्छा हो तो कभी भी उस सवाल में गलती नहीं हो सकती। फिर भी हमारे पास थोड़ी थोड़ी कंफ्यूजन होती है। तो पूरे graph में आज हम लोग ना जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है उसको थोड़ा सा रिकॉल करेंगे और बहुत सारा क्वेश्चन करेंगे अराउंड ट्वेंटी के आसपास में, और ये एक लेवल का सवाल हो जाएगा। ये जब आप कंप्लीट देख लोगे तो आपका जो neet के लेवल का सवाल होता है ना, या थोड़ा सा ऊपर का पूरा का पूरा आपका बन जाएगा, कभी नहीं छूटेगा। दूसरा, इसके बाद थोड़ा सा एडिशनल क्वेश्चन कल करेंगे जिसमें हमारा हो जाएगा कॉन्सेप्चुअल सवाल, जो आपके टेस्ट सीरीज में कुछ कुछ अच्छे सवाल पूछे जाते हैं वो भी सॉल्व करने के कैपेबल हो जाओगे। बस ये बस दो लेक्चर देखने में आपका जो graph में पूरे जिंदगी में कभी भी किसी भी तरह का दिक्कत नहीं आएगा। आएगा तो बताना। बस ये कंप्लीट करना है आपको, पूरा का पूरा जो graph है कंप्लीटली देखना है कि एक पॉइंट यहाँ पे आराम से समझना है। कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो तो उसे पूछ लेना है, आपका graph कंप्लीट हो जाएगा बहुत अच्छे तरीके से। So let's start with the very basic concept of graph. बहुत छोटा सा पॉइंट है, तीन लाइन का, जिसको आपको समझना है। हम graph जब पढ़ते हैं तो graph जो हमारे सामने बेसिकली आता है वो तीन तरह का graph आता है। एक पोजीशन टाइम graph आता है, दूसरा हमारा वेलोसिटी टाइम graph आता है और तीसरा हमारा एक्सेलरेशन टाइम graph होता है। और तो इसमें बहुत सारा कॉम्बिनेशन करके हम लोग graph बनाते हैं, लेकिन जनरली जो हमारा graph होता है यही तीन तरह का होता है, position time graph, velocity time graph and acceleration time graph. Clear है? जो पोजीशन टाइम graph होता है उसका स्लोप निकालोगे तो आपको वेलोसिटी का वैल्यू दे देगा। जिस इंस्टेंट पे आप स्लोप निकालते हैं उस जगह का इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का वैल्यू देगा। वहीं पे वेलोसिटी टाइम graph निकालते हो तो इससे दो चीजें निकाल सकते हैं आप, you can get the value of acceleration and you can get the displacement. अगर आप स्लोप निकालते हो वेलोसिटी टाइम graph का तो आपको मिल जाएगा एक्सेलरेशन। वहीं पे आप एरिया जब निकालते हो तो एरिया पे मिल जाता है आपका डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू। नेक्स्ट है, जब एक्सेलरेशन टाइम graph अगर दिया है तो जस्ट एक ही बात याद रखना, पूरे graph में ज्यादा इससे ज्यादा कोई पॉइंट ही नहीं होता है, कोई भी पॉइंट नहीं होता है, तीन लाइन का पॉइंट है, चाहे इसको दस घंटे दिन में पढ़ो, पांच दिन में पढ़ो। एक्सेलरेशन टाइम graph है, एरिया निकालेंगे, चेंज इन वेलोसिटी, स्लोप उसका कुछ नहीं देता, खत्म। एक बार रिविजिट कर लो। पोजीशन टाइम graph, स्लोप क्या देगा, वेलोसिटी। वेलोसिटी टाइम graph में क्या देगा, स्लोप देगा एक्सेलरेशन और एरिया देगा डिस्प्लेसमेंट। एक्सेलरेशन टाइम graph में एरिया निकालोगे, चेंज इन वेलोसिटी, बस इतना पॉइंट है, आपको पता है, ठीक है, नहीं तो साइड में नोट कर लो। और चलो इसका इस्तेमाल करने पे देखते हैं कि कैसे कैसे किन किन जगहों पे कैसे कैसे हालात में सवाल पूछे जाते हैं। जैसे हमारे सामने आज के पहला सवाल है जिसमें बोला जा रहा है कि the position time graph of a moving particle is shown, the instantaneous velocity of particle is negative at the point. अब ध्यान से देखना, ये मैथमेटिक्स का पार्ट हो गया, नेगेटिव बोला गया है तो हमारा जो स्लोप होता है, कोई भी जब graph लेते हैं वाई और एक्स एक्सिस हो गया तो स्लोप का वैल्यू क्या हो जाता है, ये थीटा हो जाता है, और यहाँ पे एम का वैल्यू लिखते हैं टेन थीटा। अब ध्यान से देखना है कि थीटा का वैल्यू जब नब्बे डिग्री से कम होता है ना, इस केस में स्लोप मेरा कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। थीटा का वैल्यू मेरा जीरो डिग्री हो जाता है तो स्लोप का वैल्यू जीरो डिग्री हो जाता है। एंड थीटा का वैल्यू जब नब्बे डिग्री से ग्रेटर हो जाए तो इस केस में स्लोप का वैल्यू क्या हो जाता है, निगेटिव हो जाता है। तो इसमें पूछा है कि पॉइंट बताइए जहां पे वेलोसिटी आपका निगेटिव हो जा रहा है तो स्लोप का वैल्यू क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन नाइंटी डिग्री होना चाहिए, तभी तो स्लोप निगेटिव होगा ना, और स्लोप निगेटिव होगा तभी तो मूविंग पार्टिकल का वेलोसिटी निगेटिव होगा। आप इस जगह पे आते हो, यहां से टेंजेंट प्लॉट करोगे तो एंगल नब्बे से कम हो जा रहा है।
यहाँ भी टेंजेंट प्लॉट करोगे तो एंगल 90 से कम हो जा रहा है। पॉइंट डी पे टेंजेंट प्लॉट करोगे तो ये भी एंगल 90 से कम हो जा रहा है, ये एंगल 90 से कम है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पॉइंट जो दिया है हमारा कौन सा, सी दिया है, इसका एंगल दिया है वो 90 से ग्रेटर होगा। एंगल हमेशा टाइम एक्सिस के साथ देखना है, टाइम एक्सिस से जो एंगल बन रहा है यहाँ पे पॉइंट सी वाले केस में ये एंगल 90 से ग्रेटर हो रहा है, बाकी सबके टेंजेंट का एंगल क्या हो रहा है 90 से कम हो जा रहा है, यानी कि वेलोसिटी पॉजिटिव है। तो मेरे लिए जो आंसर होगा जिस जगह पे वेलोसिटी का वैल्यू नेगेटिव हो जा रहा है कौन सा पॉइंट है, तो ये मेरा पॉइंट सी हो जा रहा है जहां पे स्लोप का वैल्यू लेस देन जीरो हो जा रहा है, नेगेटिव हो जा रहा है। इसका मतलब जो वेलोसिटी हो जा रहा है उसका वैल्यू भी क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है मेरे सामने, The position time graph of two car A and B are a straight line making an angle 30 and 60 degree with the time axis। मतलब इसमें क्या गया है, graph के बारे में बोल दिया है यहाँ पे कि graph बनाना है पोजीशन एंड टाइम के बीच में, दो ऑब्जेक्ट के बारे में बताना है, एक ऑब्जेक्ट ए है और एक ऑब्जेक्ट बी दिया है। साथ ही साथ जो बोला है कि ए है वो एंगल कितना बना रहा है, 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, और जो ऑब्जेक्ट बी दिया है मेरा वो कितना एंगल बना रहा है, 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, किसके साथ, टाइम एक्सिस के साथ। तो बोला गया then the ratio of velocity, हमको पता है कि पोजीशन टाइम graph दिया है तो वेलोसिटी जो होता है उसका स्लोप होता है, और स्लोप मतलब tan theta होता है। याद रखना है कि थीटा किसके साथ लेना है, तो थीटा हमेशा टाइम एक्सिस के साथ लेना है। तो टाइम एक्सिस के साथ यहाँ पे एक 30 है, दूसरा 60 है। तो अगर मुझे वेलोसिटी ए का लिखना पड़े, ए का एंगल 30 डिग्री दिया है और बी का एंगल 60 डिग्री दिया है, तो वेलोसिटी ऑफ ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, tan 30 डिग्री हो जाएगा। एंड वेलोसिटी ऑफ बी का वैल्यू लिखोगे तो कितना हो जाएगा, ये tan 60 डिग्री के बराबर हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप रेशियो निकालने जाते हो यानी कि velocity of A divided by velocity of B, तो ये कितने के बराबर होगा, tan 30 degree divided by tan 60 degree हो जाएगा। अभी जो tan 30 डिग्री का वैल्यू है होता है वन बाई रूट थ्री होता है और 60 का वैल्यू हो जाता है रूट थ्री। ये रूट थ्री और रूट थ्री नीचे आ जाएगा तो रूट थ्री में रूट थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो वैल्यू आ जाएगा थ्री, तो रेशियो हो गया one ratio three. This question based on a very basic concept, position time graph है, स्लोप निकालना है, स्लोप देगा मेरा velocity. Moving ahead to the next question, ये सवाल कहता है the variation of velocity of a particle moving along the straight line is as shown in the figure given below, then distance traveled by the particle in 5 seconds. देखो डिस्टेंस ट्रेवल निकालना है तो सिंपली क्या करना है कि जो भी graph दिया है, वेलोसिटी टाइम graph दिया है, इसका क्या निकालना है आपको, एरिया निकालना है, पूरे का एरिया निकालना है। पूरे रीजन को हम डिवाइड करेंगे तो तीन हिस्सों में बट जाएगा, एक मेरा ट्रायंगल हो गया, एक मेरा यहाँ पे रेक्टेंगल हो जाता है और दूसरा एक और मेरा यहाँ पे ट्रायंगल हो जाता है। तो इसके एरिया निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, डिस्टेंस के वैल्यू, पहला ट्रायंगल का हाफ हो गया, बेस का वैल्यू थ्री दिया और हाइट का वैल्यू कितना दिया है, ट्वेंटी दिया हुआ है। बेस का थ्री है और हाइट कितना है, ट्वेंटी दिया है। प्लस दूसरा रेक्टेंगल हो रहा है तो तीन से चार गए तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा और हाइट कितना हो जा रहा है इसका, ट्वेंटी हो जा रहा है। प्लस तीसरा वाले में देखोगे तो हाफ इंटू बेस कितना हो गया, फोर से फाइव यानी कि वन हो जाएगा और हाइट का वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। ध्यान से देखना, ये ट्रायंगल हो जाएगा हाफ इंटू बेस थ्री हो गया और हाइट कितना है ट्वेंटी दिया है, प्लस ये जो रेक्टेंगल है इसके तीन से चार गए तो कितना हो गया यहाँ पे वन यूनिट हो गया और लेंथ कितना है ट्वेंटी है और ये ट्रायंगल का हो गया हाफ इंटू बेस फोर से फाइव गया तो फिर वन यूनिट और हाइट के वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी है। फटाफट इसे सॉल्व कर दो, टू से टेन टाइम्स, टू से हो गया टेन टाइम्स, टेन थ्री जा थर्टी, प्लस में हो जाएगा ट्वेंटी और प्लस में हो जाएगा टेन, यानी कि सबको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी मीटर हो गया और मेरा जो डिस्टेंस ट्रेवल हो गया इसका वैल्यू सिक्सटी मीटर हो गया। तो अगर वेलोसिटी टाइम Graph दिया है तो सिंपली आपको एरिया फाइंड करना है और एरिया देगा किसका वैल्यू डिस्टेंस का। नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें थोड़ा सा अलग बात है, कुछ नया सीखने को मिलेगा। बोला इसमें डिस्प्लेसमेंट निकालना है पार्टिकल का इन फाइव सेकेंड, फाइव सेकेंड यहाँ पे शुरुआत यहाँ से हो रहा है। याद रखना डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू पॉजिटिव निगेटिव जीरो सब होता है। एरिया निकालते समय ध्यान रखना है कि जो एरिया ऊपर होगा उसे पॉजिटिव लेना है, जो नीचे है वो निगेटिव लेंगे, फिर जो ऊपर होगा उसे पॉजिटिव लेंगे। I repeat, area time axis के ऊपर पॉजिटिव लेना है, टाइम एक्सिस के नीचे नेगेटिव लेना है, ठीक है, सिंपल सी है। ऊपर से देखोगे तो एक ट्रायंगल बन जा रहा है यहाँ पे, उस ट्रायंगल का एरिया लिखोगे तो हाफ इंटू बेस कितना हो गया थ्री और हाइट का वैल्यू कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। हाफ इंटू बेस थ्री हो गया, हाइट का वैल्यू हो जाएगा टू। नीचे आ गया ट्रायंगल बना तो निगेटिव हो गया तो माइनस में लिखेंगे वन बाई टू, बेस थ्री से फोर जाएँगे तो वन हो जाएगा और हाइट कितना हो जा रहा है टू हो जा रहा है। नेक्स्ट आ जाओगे फिर रेक्टेंगल हो गया, प्लस फोर से फाइव गया तो कितना हो जाएगा वन हो जाएगा और हाइट का वैल्यू कितना दिया है टू दिया हुआ है। फोर से फाइव गया तो वन हो जाएगा और हाइट का वैल्यू टू दिया है। टू से टू यहाँ पे उड़ा दो, दो से दो इसको उड़ा दो तो वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, प्लस में टू हो जाएगा, यानी कि थ्री और टू फाइव हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा फोर मीटर हो जाएगा। तो क्या किया हमने, डिस्प्लेसमेंट पूछा था तो डिस्प्लेसमेंट निकालते समय टाइम एक्सिस के ऊपर जो दिया उसे पॉजिटिव लेना है, टाइम एक्सिस के नीचे जो दिया नेगेटिव लेना है। सिंपल सी बात है कि ट्रायंगल है तो half into base into height, triangle का एरिया होता है, बेस इसका कितना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक थ्री हो गया और हाइट के वैल्यू कितना हो गया टू हो गया। ये जो ट्रायंगल दिया इसका बेस कितना होगा थ्री से फोर गए तो वन हो गया और हाइट के वैल्यू टू हो जाएगा। ये रेक्टेंगल दिया तो कितना हो गया वन और हाइट के वैल्यू कितना दिया इधर टू दिया तो टू इंटू वन हो जाएगा। तो बेसिक लॉजिक पे सारा क्वेश्चन बनता है, कुछ खास नहीं करना होता है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन सिक्स है, ये कहता है कि ratio velocity of two object A and B is one ratio three दिया है, मतलब वेलोसिटी ऑफ ए दिया है, वेलोसिटी ऑफ बी दिया है और रेशियो कितना दिया है वन रेशियो थ्री दिया है। If the position time graph of object A is inclined to the time axis at 30 degree, time axis के साथ इंक्लिनेशन एक ऑब्जेक्ट का दिया हुआ है, x and t दिया है, ध्यान से समझना बात को, ये एंगल थीटा दिया है तो ये जो वेलोसिटी का वैल्यू होता है वो दरअसल में यही तो tan थीटा हो जाता है, जितना एंगल बनाता है उसका tan थीटा निकालोगे तो वेलोसिटी हो जाएगा। तो बोला गया कि इसमें ए का इंक्लिनेशन दिया है थर्टी डिग्री, बोला गया कि पोजीशन टाइम Graph से बी का इंक्लिनेशन कितना हो जाएगा, तो ए का थर्टी डिग्री है तो ए का जो वेलोसिटी हो जाएगा वो कितना हो जाएगा tan थर्टी डिग्री हो जाएगा, और बी का वेलोसिटी का इंक्लिनेशन नहीं पता तो tan थीटा कर देंगे, बराबर कितना हो जाएगा वन बाई थ्री हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखोगे तो tan थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री इंटू टेन में थर्टी डिग्री होगा क्या, थ्री इंटू टेन थर्टी हो जाएगा और टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है? वन बाई रूट थ्री होता है तो ये कैंसिल होकर कितना आ जाएगा? रूट थ्री आ जाएगा। और जब ये रूट थ्री आ गया, यानी कि थीटा का वैल्यू कितना डिग्री होगा? साठ डिग्री होगा ना, क्योंकि टेन साठ का वैल्यू रूट थ्री होता है। सवाल बहुत आसान था। स्लोप जो होता है, स्लोप का जो स्लोप निकालोगे tan थीटा, वही तो वेलोसिटी देता है। सवाल में बोला कि ए और बी के वेलोसिटी का रेशियो वन रेशियो थ्री दिया, ए एंगल थर्टी डिग्री बना रहा है तो वेलोसिटी ऑफ ए कितना हो गया मेरा? ए का वेलोसिटी हो गया हमारा तीस डिग्री का एंगल जैसी बनाते हुए बोला तो बोलेंगे कि इसका वेलोसिटी हो जाएगा टेन थर्टी डिग्री, और बी का नहीं दिया है तो बी का वेलोसिटी कितना लिख देंगे हम? टेन थीटा लिख देंगे। और यहाँ से देखेंगे तो वेलोसिटी का जो दोनों का वैल्यू है, दोनों मतलब ए एंड बी का, वो वैल्यू मुझे यहाँ पे मिलता हुआ नजर आ रहा है। उम्मीद करते हैं बात आपको समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, सवाल को ना कोशिश करना कि मेरे से पहले तुम बना सके, क्योंकि तुम्हारा स्पीड मेरे से ज्यादा होना जरूरी है, क्योंकि तुम्हारा दिमाग मेरे से फास्ट चल सकता है, मेरे से फ्रेश है ना। सेवन क्वेश्चन दिया है कि particle starting from rest undergoes a rectilinear motion with an acceleration a, the variation of a with time as shown below, then maximum velocity attained by the particle during its motion. ध्यान देना है कि जैसे ही पढ़े graph, देखा हमने क्वेश्चन, तो हमें दिमाग में आना चाहिए कि वेलोसिटी का जो डिफरेंस होता है, चेंज होता है फाइनल माइनस इनिशियल, ये दरअसल में क्या हो जाता है, ये हो जाता है area under acceleration time graph होता है। वेलोसिटी का जो डिफरेंस होता है area under acceleration time graph होता है। तो final velocity starting from rest दिया तो कितना हो जाएगा, जीरो, बराबर एरिया हो जाएगा हाफ, और यहाँ बेस का वैल्यू कितना दिया है, तो बेस का वैल्यू दिया ट्वेल्व, हाइट का वैल्यू कितना दिया है, तो हाइट का वैल्यू दिया है टेन, यानी कि दो से करेंगे ट्वेल्व तो कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, तो दस से छह करोगे तो साठ हो जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी का वैल्यू आ जाएगा कितना आ गया, सिक्सटी मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे वेलोसिटी इसकी वैल्यू हो गई, यानी कि जो वेलोसिटी टाइम graph दिया है उसका एरिया निकालेंगे आप, तो एरिया क्या देता है, एक्सेलरेशन टाइम graph के एरिया, चेंज इन वेलोसिटी, और सिंपल सा ट्रायंगल बना था उसका एरिया फाइंड करना था, कुछ खास इसमें करने के लायक था नहीं। आगे बढ़ो अगले पॉइंट की तरफ। सवाल नंबर एट क्या कहता है, ये कहता है कि डिस्प्लेसमेंट टाइम graph दिया है, दो ऑब्जेक्ट का दिया है, पोजीशन टाइम graph दिया है ए एंड बी, तो इसमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वेलोसिटी के बारे में। ध्यान से देखना कि कहीं पर भी, कहीं पर भी अगर तुम्हारे पास बना है पोजीशन टाइम graph दिया है, इसका जब स्लोप निकालते हो ना, स्लोप यानी कि tan थीटा निकालते हो, m बराबर tan थीटा होता है, tan थीटा देता क्या है, तो tan थीटा देता है तुमको वेलोसिटी का वैल्यू, पहली बात। दूसरा बात क्या होता है कि जो वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो ये क्या हो गया, स्ट्रेट लाइन होगा। ध्यान से देखना है, स्ट्रेट लाइन है, इसका मतलब वेलोसिटी कैसा हो गया, कांस्टेंट हो गया। दूसरा, अगर ये कर्व ऊपर जाने की इच्छा रखता है, कर्व ऊपर जाने की इच्छा रखता है ऊपर डायरेक्शन में, तो इस वाले केस में क्या होता है, हम बोलते हैं कि स्लोप इसका इंक्रीज करता है, ऊपर जा रहा है इसका मतलब स्लोप इंक्रीज करता है। इसका मतलब ये हुआ कि पोजीशन टाइम graph है तो इसका वेलोसिटी भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा ना, ऊपर की तरफ गया तो स्लोप बढ़ता है, ऐसा ऊपर सेंस में होगा तो स्लोप बढ़ता है, और जब नीचे की तरफ सेंस में होगा तो इसका स्लोप क्या होगा, घटता जाएगा। देखो जहां पे पॉइंट आएगा ना थ्योरी का एकदम कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से एक्सप्लेन कर देंगे ताकि आपको एक डायरेक्शन में पढ़ के मोनोटोनस थ्योरी नहीं पढ़ना पड़े, क्वेश्चन के जरिए थ्योरी याद हो। अगर ये graph कैसा हो, इस तरीके का दिया हो, तो इस तरीके वाले में जैसे ही graph का सेंस ऐसा नीचे लौटने का हो जाए, इसका मतलब स्लोप डिक्रीज कर रहा है। स्लोप डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब इस सेंस में जो वेलोसिटी है वो क्या कर रहा है, डिक्रीज करता जा रहा है। अब ये सवाल में देखो जरा, जो बी दिया है, बी के लिए graph कैसा दिया है, स्ट्रेट लाइन दिया है ना, बी के लिए स्ट्रेट लाइन दिया है, इसका मतलब वेलोसिटी जो बी का होगा वो कैसा हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। वहीं पे जो ए का graph दिया हुआ है, जो ऑब्जेक्ट ए है इसका graph दिया है, ये graph का सेंस किधर है, अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। ये जो graph है इसका सेंस किधर की तरफ है, अपवर्ड में है, यानी कि जो वेलोसिटी ये हो जाएगा कैसा हो जाएगा, इंक्रीजिंग हो जाएगा ना, क्योंकि इसका स्लोप क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। A is moving with increasing speed, B is moving with constant velocity. इसके बाद बोला है इसमें which of the following is incorrect, गलत बताना है। तो ए दिया है, A is moving with increasing speed, ये सही दिया है। B is moving with constant velocity, ये भी सही दिया हुआ है। B is moving with non zero constant acceleration, ये तो गलत दिया है ना। बी का अगर वेलोसिटी कांस्टेंट हो गया तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और फोर दिया acceleration of may be constant. देखो अब ए जो दिया है इसका वेलोसिटी तो इंक्रीज कर रहा है ना, वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है मतलब एक्सेलरेशन है, और एक्सेलरेशन है तो कांस्टेंट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। और इस बात के लिए सेफ टर्म यहाँ पे क्या लिख दिया, मे बी। तो ऑब्जेक्ट ए जो दिया है उसका वेलोसिटी समय के साथ बढ़ जा रहा है, इसका मतलब एक्सेलरेशन तो है, लेकिन ये एक्सेलरेशन कांस्टेंट है या नहीं है कुछ भी हो सकता है, इसलिए यहाँ पे लिख दिया acceleration of A may be constant. लेकिन बी जो दिया, दिया हमारा यहाँ पे graph, बी का graph स्ट्रेट लाइन था, स्लोप कांस्टेंट था, वेलोसिटी कांस्टेंट हो गया, एक्सेलरेशन जीरो हो गया। तो बी के पास कोई एक्सेलरेशन नहीं होगा क्योंकि graph कैसा है मेरा, स्ट्रेट लाइन दिया है, स्ट्रेट लाइन दिया तो स्लोप कैसा दिया, कांस्टेंट दिया हुआ है। क्लियर है एकदम अच्छे से, सुपर। देखो अगला पॉइंट इसमें दिया हमारे पास कि a particle starts from rest and accelerates with constant acceleration a meter per second square for t seconds and then retards uniformly with the same rate till it comes to rest. Then a position time graph of the particle is best represented by. ध्यान से देखना क्या बात हो रहा है, बात हो रहा है पोजीशन टाइम graph है हमारे पास गिवन है, पोजीशन टाइम graph है, एकदम एक लाइन का बात है। पोजीशन टाइम graph दिया, इसका मतलब इसमें जो इसका स्लोप होता है वो क्या देता है, स्लोप वेलोसिटी देता है। अगर ये जो ऑब्जेक्ट दिया है पहले केस में एक्सेलरेट कर रहा है, मतलब पहले केस में वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है, पहले केस में वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है, और उसके बाद क्या कर रहा है, इसके बाद कम्स टू रेस्ट है क्योंकि यूनिफॉर्मली रिटार्ड कर रहा है, तो बाद में वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है। ध्यान से सुनना बात, दो केस हो रहा है यहाँ पे, जो केस वन हो जा रहा है इस वाले केस में वेलोसिटी कैसा हो जा रहा है, तो वेलोसिटी इंक्रीज कर जा रहा है, एंड केस टू जो दिया है इसमें वेलोसिटी क्या हो जा रहा है, इसमें वेलोसिटी डिक्रीज कर जा रहा है। कोई कंफ्यूजन नहीं, बिकॉज पहले केस में एक्सेलरेट कर रहा है, दूसरे केस में डिसेलरेट कर रहा है। अच्छा, वेलोसिटी जब इंक्रीज करता है इसका मतलब पोजीशन टाइम graph का स्लोप कैसा हो जाएगा, इंक्रीजिंग हो जाएगा। अब वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब पोजीशन टाइम Graph का स्लोप कैसा हो जाएगा, डिक्रीजिंग होगा कि नहीं होगा? स्लोप कैसा हो जाएगा, डिक्रीजिंग हो जाएगा। ये देखो पागल की तरह Graph कांस्टेंट दे दिया, इसमें तो स्लोप जीरो हुआ ना, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का बात ही नहीं हुआ। पोजीशन टाइम Graph दिया, इसमें तो स्लोप कांस्टेंट दे दिया, इसमें भी इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का बात ही नहीं हुआ। तो दो ऑप्शन टू और फोर तो एलिमिनेट हो गया, क्योंकि इसमें इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का बात नहीं हो रहा, कांस्टेंट हो जा रहा है। पहले केस में वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है मतलब स्लोप इंक्रीज करना चाहिए, दूसरे में वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है यानी कि स्लोप डिक्रीज होना चाहिए। तो पहले केस में स्लोप इंक्रीजिंग का मतलब Graph कैसा होगा, ऊपर की तरफ होगा जो कि यहाँ दिया हुआ है, और दूसरे केस में स्लोप कैसा हो जा रहा है मेरा, डिक्रीजिंग हो जा रहा है, तो Graph कैसा होना चाहिए, नीचे की तरफ होना चाहिए। तो यही हो रहा है ना, इस केस में जो Graph बन रहा है ऐसा नीचे की तरफ है, और पहले वाले केस में Graph कैसा बन जा रहा है, तो पहले वाले केस में Graph मेरा ऊपर बन जा रहा है। लेकिन ऑप्शन जो थ्री है ये गलत हो जाएगा, बिकॉज पहले वाले केस में Graph कैसा बन गया इसका, पहले वाले केस में ही Graph बन गया ऐसा नीचे की तरफ, और दूसरे केस में Graph कैसा बन जा रहा है, तो ये Graph बन जा रहा है ऊपर की तरफ। मतलब इस वाले केस में अगर बात करेंगे तो यहाँ इस पार्ट में वेलोसिटी इंक्रीज हो रहा है, एंड जो पहला वाला पार्ट दिया है इसमें वेलोसिटी क्या हो जा रहा है, डिक्रीज हो जा रहा है। लेकिन हमें पहले केस में वेलोसिटी इंक्रीज करना है, दूसरे में डिक्रीज करना है, तो ऑप्शन थ्री भी कैंसिल हो जाएगा और मेरा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट स्टार्ट करता है तो इसका वेलोसिटी पहले इंक्रीज करता है फिर डिक्रीज करता है। ओके, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, यहाँ पे हमारा दिया है acceleration time Graph for a particle moving in a straight line shown in the figure. T बराबर जीरो, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल दिया टेन मीटर पर सेकंड दिया। ध्यान से देखना, बहुत कॉन्सेप्चुअल सवाल है, छोटी सी मिस्टेक जो करता है हर कोई। बोला गया कि इसमें इनिशियल वेलोसिटी कितना दिया, टेन मीटर पर सेकंड दिया है, तो बोला आठ सेकंड पे वेलोसिटी बताइए। जैसे ही एक्सेलरेशन टाइम Graph दिया है, हमको पता होना चाहिए कि final velocity minus initial velocity बराबर क्या हो जाता है, एरिया हो जाता है। लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि जो वेलोसिटी होता है वो पॉजिटिव नेगेटिव जीरो सब होता है, इसलिए यहाँ भी इस बात को ध्यान में रखना है और ऊपर का एरिया पॉजिटिव लेना है और जो नीचे का एरिया दिया वो क्या लेना है, नेगेटिव लेना है। ऊपर का एरिया जब पॉजिटिव लिखोगे तो कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, और जो बेस हो जाएगा कितना तक जा रहा है, छह तक जा रहा है, तो बेस हो गया सिक्स और हाइट कितना हो जा रहा है, टू हो जा रहा है। वहीं पे नीचे का एरिया हो जाएगा हाफ हो गया, बेस के वैल्यू छह से आठ जाओगे तो दो हो जाएगा और हाइट कितना हो जा रहा है, छह हो जा रहा है। यानी कि बात ये हो जा रहा है कि छह माइनस छह आ गया, एरिया का वैल्यू जीरो आ गया, और ये हो गया फाइनल वेलोसिटी, इनिशियल कितना था दस दिया था, इसका मतलब फाइनल वेलोसिटी भी कितना हो जाएगा, वही हो जाएगा जो इनिशियल वेलोसिटी का वैल्यू दिया है, यानी कि फाइनल वेलोसिटी भी कितना हो गया, दस मीटर पर सेकेंड हो गया। हमने क्या लॉजिक सीखा है यहाँ पे कि even in acceleration time graph अगर मुझे निकालना हो क्या, वेलोसिटी निकालना हो, चेंज निकालना हो, तो एरिया कैलकुलेट करते समय जो area above the time axis होगा वो पॉजिटिव लेना है और जो area below the time axis होगा उसे नेगेटिव लेना है, और इसका यूज करके जो भी ट्रायंगल, रेक्टेंगल, पैराबोला जो भी बन रहा है उसका एरिया निकालेंगे और हमारा जो फाइनल वेलोसिटी होगा इस बेसिक कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए सॉल्व होकर मेरा फाइनल वेलोसिटी उस जगह पे मिल गया। ठीक है, चलो ग्रेट, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है मेरा कह रहा है कि इसमें इक्वेशन दिया हुआ है, अब थोड़ा सा समझना है। एक पोजीशन टाइम दिया है ऑब्जेक्ट का, बोला है कि वेलोसिटी टाइम Graph बनाइए।
सबसे पहला बात जो दिया हुआ है और जो मुझे चाहिए वो तो निकालना पड़ेगा ना। X बराबर three minus four t plus में फाइव टी स्क्वायर दिया है, तो वेलोसिटी v का जो वैल्यू होता है ये पोजीशन का डिफरेंशिएशन होता है, यानी कि dx by D T होता है। थ्री का जीरो हो जाएगा, फोर हो गया, t का वन हो जाएगा, प्लस फाइव हो गया, टी स्क्वायर का कितना हो जाएगा, टू टी ना हो जाएगा। तो v का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, प्लस में कितना हो जाएगा, टेन टी होगा कि नहीं होगा, एकदम होगा। अच्छा इस graph को देखो तो देख के तुम्हें कुछ ऐसा y बराबर mx प्लस c टाइप का फील नहीं आ रहा है क्या? आ रहा है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है, स्ट्रेट लाइन दिया है, यानी कि m के जगह पे टेन दिया है ना, इसका जो स्लोप का वैल्यू कैसा दिया है, टेन दिया है ना, ये स्लोप कैसा दिया है, टेन दिया है, टेन यानी कैसा दिया, पॉजिटिव दिया है। और दूसरा इंटरसेप्ट की जगह पे माइनस फोर दिया है, c के जगह पे माइनस फोर दिया है, माइनस फोर का मतलब क्या हो गया, ये निगेटिव दिया हुआ है, निगेटिव दिया है तो नीचे की तरफ ना होगा। तो सबसे पहले तो ध्यान से सुनो बात कि जो graph होगा कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा ना, क्योंकि इक्वेशन स्ट्रेट लाइन का तो दो इक्वेशन दो ऑप्शन को सीधे एलिमिनेट कर देंगे। अब दो इक्वेशन को एलिमिनेट करने के बाद देखोगे इस इंटरसेप्ट का वैल्यू माइनस फोर है, और ये स्ट्रेट लाइन में क्या होता है कि y बराबर mx प्लस सी में ये y एक्सिस को जहां पे कट करता है ना, y एक्सिस को जहां पे कट करता है इसी को इंटरसेप्ट कहते हैं। तो ये इंटरसेप्ट तो निगेटिव है ना, तो नीचे कट करना चाहिए ना, इसको तो ऊपर कट करा दिया, ये भी खत्म हो गया। Graph ये होगा, यहाँ पे graph ये होगा, क्योंकि देखोगे ना इसको नीचे करने पे यहाँ के इंटरसेप्ट कर दे रहा है। तो कौन सा graph होगा, इसमें ऑप्शन मिलाने से ज्यादा ध्यान में क्या रखना कि एलिमिनेट कैसे करना है, बिकॉज वो बहुत ज्यादा मदद करेगा आपका। तो इसमें तो पहला कि graph का जो इक्वेशन आ गया मेरा स्ट्रेट लाइन का आ गया, तो दो graph जो थ्री और फोर था एलिमिनेट हो गया। Graph नंबर वन में जो इंटरसेप्ट देखा हमने माइनस फोर था यहाँ पे, और यहाँ इंटरसेप्ट पॉजिटिव पे कट गया, तो इसको भी एलिमिनेट कर दिए। तो ऑप्शन नंबर टू मेरा यहाँ पे जो आंसर है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आ गया। तो किस तरीके से इक्वेशन का यूज करके हम graph तक फाइनली पहुंच सकते हैं, ये बात भी आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वेलोसिटी टाइम graph दिया है पार्टिकल का moving on a straight line, then corresponding acceleration time graph दिया है, निकालना है इसमें। तो देखो एक्सेलरेशन जो ए का वैल्यू हो जाता है कैसा हो जाता है, ये वैल्यू हो जाता है स्लोप ऑफ वीटी graph हो जाता है। एक्सेलरेशन जब निकालते हैं तो स्लोप ऑफ वीटी graph हो जाता है। इस graph को ना कुछ हिस्सों में डिवाइड कर दो, जैसे मान लीजिए पॉइंट ओ दिया है, इसको पॉइंट ए कहते हैं, इसको पॉइंट बी कहते हैं, इसको पॉइंट सी कहते हैं। सबसे पहला बात है कि ए से बी तक का जो रीजन है ना, इसमें आप देखोगे तो एंगल का वैल्यू क्या है, नब्बे डिग्री से कम बन जा रहा है ना, देख के लग रहा है ना, तो नब्बे डिग्री से कम बन जा रहा है, इसका मतलब इस केस में जो स्लोप होगा पॉजिटिव होगा, यानी कि एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ए से बी वाले में एक्सेलरेशन पॉजिटिव हो जाएगा। बी से सी का पोर्शन देखोगे आप, तो बी से सी का पोर्शन देखोगे तो ये एंगल नब्बे डिग्री से ग्रेटर बन जा रहा है। बी से सी वाले में जो एक्सेल दिया है स्लोप नब्बे से ग्रेटर बन जा रहा है, नब्बे से ग्रेटर बन जा रहा है, इसका मतलब क्या होता है, इसका स्लोप निगेटिव हो जाएगा। इसका स्लोप निगेटिव हो जाएगा, यानी कि इस वाले हिस्से में एक्सेलरेशन कैसा हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। एक्सेलरेशन कैसा हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। वहीं पे ये वाला जो graph दिया है, इसका भी एंगल आप मेजर करते हो तो ये एंगल भी ग्रेटर देन 90 डिग्री हो जाता है, और ग्रेटर देन 90 डिग्री हो जाता है यानी कि एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। क्या याद रखना है कि जो वेलोसिटी टाइम Graph दिया है, वेलोसिटी टाइम Graph का स्लोप जो होता है वो स्लोप क्या देता है, वेलोसिटी टाइम Graph का जो स्लोप होता है वो एक्सेलरेशन देता है। Slope positive, acceleration positive, slope negative, acceleration negative, slope zero, acceleration zero. तो यहाँ पे सबसे पहला पार्ट का एक्सेलरेशन कैसा होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए। तो पहला पॉजिटिव, पहला पॉजिटिव, काम खत्म, पहला निगेटिव, पहला निगेटिव, इसके बाद दूसरा वाला पॉजिटिव, तो दूसरा वाला पॉजिटिव, दूसरा वाला पॉजिटिव, फिर तीसरा निगेटिव, तो तीसरा निगेटिव इसमें हो जा रहा है, तीसरा इसमें जीरो हो जा रहा है, तो ये भी खत्म हो जाएगा। तीन हिस्सों में हो रहा है ना, पहले केस में निगेटिव, दूसरे में पॉजिटिव, फिर तीसरे में क्या हो जा रहा है, निगेटिव, पहले निगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर निगेटिव, यानी कि मेरा जो Graph हो जा रहा है ऑप्शन नंबर थ्री इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। By using just basic concepts, कुछ अलग का यूज नहीं करना है, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यूज करना है और आपका जो फाइनल Graph है, आंसर Graph है, वो यहाँ पे मिल जाएगा। क्लियर है? ग्रेट। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। और ये क्या कहता है, इसमें दिया है कि एक्सेलरेशन टाइम Graph दिया है for a particle moving along x axis as shown in the figure, then corresponding position time graph देखना है। देखो ध्यान से, पोजीशन टाइम Graph, ये बढ़िया सवाल हो गया, कॉन्सेप्चुअल सवाल हो गया। क्या आपको याद रखना है? आपको याद रखना है कि एक्सेलरेशन अगर पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव एक्सेलरेशन का मतलब क्या हो जाता है कि वेलोसिटी का वैल्यू मेरा क्या हो जा रहा है, इंक्रीज हो जा रहा है। और वेलोसिटी इंक्रीज हो रहा है, वेलोसिटी दरअसल में होता क्या है, पोजीशन टाइम Graph का स्लोप होता है। Velocity is basically the slope of position time graph. Acceleration positive, velocity increase कर रहा है, वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब slope of position time graph increases. इसमें क्या हो जाता है, इसका मतलब हो जाता है कि slope of position time graph, slope of position time graph increases, slope of position time graph increases. यहां पे जो पोजीशन टाइम Graph दिया है उसका स्लोप क्या होगा, इंक्रीज करेगा। बात आपको समझना पड़ेगा। अगर हमारे पास क्या दिया है, हमारे पास दिया अगर एक्स, आपके पास एक्सेलरेशन टाइम Graph दिया है, तो जब एक्सेलरेशन पॉजिटिव मतलब वेलोसिटी बढ़ रहा है, वेलोसिटी बढ़ रहा है यहाँ मतलब पोजीशन टाइम Graph का स्लोप क्या होगा, इंक्रीज करेगा। देखो पहला पार्ट जो दिया है यहाँ पे एक्सेलरेशन तो नीचे है ना, ए का वैल्यू कैसा दिया है, निगेटिव दिया है कि नहीं दिया है, यहाँ पे नीचे हो गया तो एक्सेलरेशन निगेटिव हो गया, इसका मतलब वेलोसिटी क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग हो जाएगा, इसका मतलब स्लोप क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग हो जाएगा। ऊपर वाले हिस्से में बात करोगे इसमें एक्सेलरेशन क्या दिया है, पॉजिटिव दिया हुआ है, एक्सेलरेशन पॉजिटिव दिया है, इसका मतलब वेलोसिटी इंक्रीजिंग हो जाएगा, वेलोसिटी इंक्रीजिंग है इसका मतलब स्लोप जो बनेगा कर्व का वो इंक्रीजिंग होगा, मतलब स्टार्टिंग में स्लोप डिक्रीज वाला हो जाएगा और बाद में स्लोप इंक्रीज होगा। तो ये तो दोनों स्ट्रेट लाइन हो गया, स्ट्रेट लाइन का तो स्लोप क्या होता है, कांस्टेंट होता है ना, स्ट्रेट लाइन का स्लोप कांस्टेंट होता है, तो ये तो मेरे आंसर का हिस्सा बना ही नहीं, खत्म हो गया पहले ही।
अब यहाँ पे देखोगे जो स्लोप का वैल्यू हो रहा है, पहले क्या कर रहा है, पहले स्लोप का वैल्यू डिक्रीज कर जा रहा है, तो ये देखो ये graph ऐसे नीचे वाला सेंस का है ना, ये स्लोप क्या कर रहा है यहाँ पे डिक्रीज कर जा रहा है, और स्लोप डिक्रीज करने के बाद जो बाद का पोर्शन है उसमें स्लोप इंक्रीज कर जा रहा है, ये वाला हिस्सा हो जा रहा है, इसमें स्लोप कैसा हो गया, इंक्रीजिंग स्लोप ना हो गया, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। यहाँ पोजीशन टाइम graph में देखोगे ना तो ये graph डिफाइंड नहीं है, ये graph डिफाइंड नहीं है बिकॉज इसका स्लोप यहाँ पे 90 डिग्री हो जा रहा है। स्लोप कैसा हो जा रहा है, 90 डिग्री का स्लोप यहाँ बन जा रहा है, इसलिए ये graph तो ऐसे भी डिफाइंड नहीं है, तो यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। कॉन्सेप्ट बिहाइंड दिस, क्या एक्सेलरेशन टाइम graph से वेलोसिटी को छोड़कर डायरेक्टली पोजीशन टाइम graph को रिलेट करने के लायक तुम हुए या नहीं हुए, क्योंकि एक्सेलरेशन के बाद वेलोसिटी, वेलोसिटी के बाद में पोजीशन आता है। तो अगर ये लॉजिकली क्लियर है कि एक्सेलरेशन मेरा पॉजिटिव दिया है, वेलोसिटी इंक्रीज करेगा, वेलोसिटी इंक्रीज मतलब पोजीशन टाइम graph का स्लोप इंक्रीज करेगा। अगर एक्सेलरेशन मेरा क्या दिया है, नेगेटिव दिया है, तो वेलोसिटी डिक्रीज करेगा, and which means slope of position time graph will decrease. ये आपस में रिलेट करना आपको अच्छे से आना चाहिए, अगर रिलेट कर पाओगे तो एकदम एक्यूरेट आंसर आप यहाँ पे ला पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें two graph between the velocity and time of a particle A and B is given and the ratio of acceleration of A and B. इस तरह के सवाल में अचानक से जल्दी से हम देखते हैं और सवाल आसान होता है, गलती कर देते हैं। हमेशा याद रखना कि एंगल हमें कंसीडर करना है किससे, टाइम एक्सिस के साथ करना है। अगर 45 का एंगल उधर से बनाता है तो इधर से कितना हो जाएगा, बी 45 बनाएगा। अगर ए की बात करेंगे उधर से 30 बना रहा है तो एक्सेलरेशन जो इसका वेलोसिटी टाइम graph होगा टाइम एक्सिस के साथ ए जो होगा वो 60 डिग्री का एंगल बनाएगा। ये एंगल चेंज करना बहुत जरूरी है, और जब एंगल एक बार चेंज कर लिए अब तो एक्सेलरेशन निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। Acceleration of A by acceleration of B करेंगे तो ए जो एंगल बना रहा है कितना डिग्री बना रहा है, 60 डिग्री बना रहा है, तो टेन साठ, और बी कितना बना रहा है 45, तो ये क्या कर देंगे टेन फोर्टी फाइव कर देंगे। 60 का वैल्यू कितना होता है रूट थ्री हो जाता है, 45 का वैल्यू 1 हो जाता है, so the ratio is root three. कितना आ गया रेशियो का वैल्यू, रूट थ्री इसका रेशियो का वैल्यू आ गया। Acceleration of A by acceleration of B बराबर कितना हो जाएगा टेन सिक्सटी, बिकॉज वो बना रहा था किससे, 30 बना रहा था आपका वेलोसिटी से, और एंगल हमेशा टाइम एक्सिस के साथ लेना, याद रखना ऐसा सवाल एकदम झटके में आता है और इंसान गलती कर देता है। ऑलवेज रिमेंबर कि एंगल का मेजरमेंट टाइम एक्सिस के साथ हो जाएगा, तो यहाँ पे जो ए दिया है उसका एक्सेलरेशन निकालोगे तो टेन सिक्सटी हो जाएगा और बी का एक्सेलरेशन निकालोगे टेन फोर्टी फाइव, रेशियो करेंगे तो टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है, फोर्टी फाइव वन होता है, तो वैल्यू आ गया root three by one, which means मेरा आंसर आ गया रूट थ्री यहाँ पे। मूविंग अहेड, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मेरा दिया है 15, figure uh, figure given below shows the graph of velocity v of particle moving along x axis as a function of time, then average acceleration during t बराबर 1 सेकंड टू t बराबर 7 सेकंड। इतना खतरनाक यहाँ पे बोल के डराने की कोशिश की गई है, लेकिन सवाल में डरने के लायक बिल्कुल भी कुछ नहीं है। एक सेकंड से शुरू करना है, कहां तक निकालना है, 7 सेकंड तक निकालना है। तो क्या करना है, तुम पढ़े क्या हो, तुम पढ़े क्या हो कि एवरेज एक्सेलरेशन अगर मुझे निकालना हो, एवरेज एक्सेलरेशन का मतलब होता है final velocity minus initial velocity by time taken होता है, ठीक है।
यहाँ पे जो एक्सेलरेशन टाइम का बात करना है हमारा, कितना पे बात करना है, पहला वन सेकंड पे बात करना है। इस जगह वेलोसिटी कितना होगा, देखो जीरो से दो गया, दो पे बीस हुआ तो एक पे कितना हो जाएगा, दस होगा कि नहीं होगा? थोड़ा मैथमेटिक्स सोचो, लीनियर है ना, ग्राफ स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है, ये ग्राफ कैसा दिया है, स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है। तो दो पे वैल्यू बीस है तो एक पे वैल्यू दस होगा क्या? दोगुना करोगे, आधा करोगे तो वैल्यू भी तो आधा होगा ना। दो पे बीस तो एक पे कितना हो जाएगा, दस। इधर साइड कहाँ पे पहुंचना है, तो दूसरे साइड हमें पहुंचना है सात पे, सात पे पहुंचना है ये। तो सात पे जो वेलोसिटी होगा इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, ध्यान से देखो जरा। तो देखो छह से सात में गए, छह से गए कितना, आठ में, तो कितना का चेंज हुआ, दो का चेंज हुआ। और बीस से गए तीस में तो कितना का चेंज हुआ, दस का चेंज हुआ कि नहीं हुआ? यहाँ पे छह से गए आठ पे तो चेंज दो का हुआ, छह से बढ़ के आठ हुआ तो दो का चेंज, और बीस से बढ़ के तीस गए तो कितना हुआ, दस का चेंज। तो छह से जब बढ़ के कितना जाओगे, सात जाओगे, छह से गए सात पे तो कितना का टाइम बढ़ा, एक बढ़ा ना, छह से सात गए तो एक, तो ये जो दस का चेंज हुआ बढ़ के कितना हो जाएगा, पांच का ना हो जाएगा जी, ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव होगा कि नहीं होगा? आई रिपीट, थोड़ा सा मैथ मैथ है बात, समझो ध्यान से। अरे छह से आठ, छह से आठ में कितना का चेंज हुआ, छह से गए आठ पे तो चेंज कितना का हो गया, बीस से बढ़ के तीस हो गया। तो इधर का चेंज कितना हो गया, दो का, तो इधर में चेंज कितना हो गया, दस का। इधर में चेंज अगर एक का हो जाएगा तो इधर में चेंज कितना का होगा, पांच का हो जाएगा ना, बिकॉज ग्राफ स्ट्रेट लाइन दिया है। तो मतलब छह से बढ़ के अगर आप सात जाओगे तो इधर साइड में जो दिया है तुम्हारा बीस, इसमें पांच का चेंज होके अब कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा ना, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो आप बताइए सात सेकंड पे वेलोसिटी कितना मिल चुका है हमको, ट्वेंटी फाइव। सात सेकंड पे वेलोसिटी मिल चुका है ट्वेंटी फाइव, और वन सेकंड पे मिल चुका है कितना, टेन मिल चुका है। और एक्सेलरेशन होता है चेंज इन वेलोसिटी, यानी कि ट्वेंटी फाइव मेरा फाइनल, इनिशियल मेरा टेन, टाइम का वैल्यू कितना है, सात से एक से गया है सात पे, तो टाइम का डिफरेंस हो जाएगा seven minus one, twenty five minus ten हो जाएगा फिफ्टीन, डिवाइडेड बाई हो जाएगा सिक्स, थ्री से हो जाएगा टू, थ्री से हो जाएगा कितना फाइव, तो वैल्यू हो गया फाइव बाई टू, डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा two point five metre per second square है। समझ में आया कि नहीं आया? अनइंटरेस्टिंग क्वेश्चन, सीधा सीधा एवरेज एक्सेलरेशन निकालना है तो चेंज इन वेलोसिटी बाई क्या कर देना था, टाइम टेकन कर देना था। तो जब टाइम जो वेलोसिटी था वो वैल्यू मुझे कैलकुलेट करना था, जो ग्राफ दिया था उसमें थोड़ा सा लॉजिक लगा के आराम से करेंगे तो हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मेरा दिया है इसमें क्या कह रहा है कि particle shows the distance, a particle shows distance time curve as given in the figure, the maximum instantaneous velocity of the particle is around. देखो मैक्सिमम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी का मतलब हो जाता है स्लोप। तो जहां पे स्लोप का वैल्यू ज्यादा होगा उस जगह पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा। ए पे तो सबसे कम दिख रहा है हमको, बी तो यहाँ पे हो जाएगा और सी यहाँ पे हो जाएगा और डी यहाँ पे हो जाएगा। खुद जरा सोच कर देखो, खुद से जरा सोच कर देखो, यहां से यहां तक ग्राफ जो दिया है ना इसका स्लोप इंक्रीजिंग हो रहा है।
ये स्लोप कैसा है, इंक्रीजिंग हो जा रहा है। और यहाँ पे जो पॉइंट बी दिया है, पॉइंट सी दिया है, पॉइंट सी के ऑनवर्ड जो स्लोप हो जा रहा है कैसा हो जा रहा है, डिक्रीजिंग स्लोप का graph हो जा रहा है। पॉइंट सी के बाद स्लोप कैसा हो जा रहा है, ये डिक्रीजिंग स्लोप हो जा रहा है यहाँ पे। तो सी जो पॉइंट होगा ना, सी जो पॉइंट होगा यहीं पे कर्व अपना शिफ्ट ला रहा है। यहाँ से चल के इस जगह तक पहुँचा है, यहाँ से चल के यहाँ तक गया तो स्लोप कैसा है आपका, इंक्रीजिंग हो जा रहा है। और सी के बाद से क्या हो जा रहा है, घटना शुरू हो जा रहा है। मतलब सी जो पॉइंट होगा वहाँ स्लोप सबसे ज्यादा होगा। वैसे अगर समझने में दिक्कत हो रहा है तो समझ के देखो जरा, तुमको अगर यहाँ बैठाया जाए तो थोड़ा लेट से फिसल के गिरोगे, थोड़ा और आगे बैठाया जाए तो जल्दी फिसल के गिरोगे। पॉइंट सी पे अगर बैठा दे तो तुरंत फिसल के गिर जाओगे। स्लोप का मतलब होता है जहाँ पे बैठने से आप जितना जल्दी स्लिप कर जाते हैं, इसका मतलब उस जगह का स्लोप उतना ज्यादा है। तो यहाँ पे स्लोप पॉइंट सी का ज्यादा हो गया, इसका मतलब पॉइंट सी पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाएगा। उम्मीद करते हैं बात आपको आसानी से समझ में आ गई होगी। चलिए अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the speed time graph for a particle moving along x axis is a solid curve is shown below. The distance traveled by particle from t बराबर 0 to t बराबर 3। तो डिस्टेंस का मतलब क्या हो जाता है, एरिया हो जाता है, और एरिया हो गया हाफ, बेस का वैल्यू हो गया 3 और हाइट का वैल्यू हो गया 1.5 हो गया। दो से कर दोगे कितना, ये भी हो जाएगा 1.5, तो वैल्यू आ जाएगा मेरा 1.5 इंटू 1.5। एक काम करते हैं डेसिमल हटा देंगे तो 10, यहाँ से डेसिमल हटाएँगे 10, 5 से होगा 3 टाइम्स, 5 से होगा 2 टाइम्स, 5 से होगा 3 टाइम्स, 5 से हो जाएगा 2 टाइम्स, 3 3 से 9 बाई कितना हो जाएगा 2 2 जा 4 हो जाएगा, ऐसे है ना। मतलब वैल्यू कितना आ जाएगा 9 बाई 4 मीटर होगा। That's a very very easy question. Speed time graph दिया, डायरेक्टली एरिया निकालोगे, डिस्टेंस का वैल्यू निकल जाएगा। वेलोसिटी टाइम graph दिया रहता है, एरिया निकालते हैं, सीधा सीधा डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू मिल जाता। अगर ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रहा है तो डिस्टेंस के value as well as displacement के वैल्यू दोनों क्या होता है, सेम हो जाता है। नेक्स्ट 18 क्वेश्चन है, acceleration time graph of a particle is shown in the diagram. The particle starts with velocity 2.4 metre per second, then 8 second में बताओ कितना हो जाएगा। अगेन अपना लॉजिक है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन टाइम graph दिया है तो उस केस में final velocity minus initial velocity बराबर क्या हो जाता है, एक्सेलरेशन टाइम graph का एरिया हो जाता है, एरिया ऑफ एटी graph हो जाता है। जैसे एरिया इसका निकालना है, ये अपने आप में बड़ा सा काम है। जैसे ये हमारा ट्रापीजियम हो जाएगा, ये मेरा रेक्टेंगल हो जाएगा, ये जैसे स्क्वायर जैसा दिख रहा है इसका लगा देंगे। तो यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी निकालना है और इनिशियल का वैल्यू दिया है 2.4। सारा का सारा झंझट इस एरिया निकालने में। देखो ट्रेपेजियम का एरिया होता है half into sum of parallel side, ये कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, प्लस ये कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 0.4 से 0.6 कितना हो जाता है 0.2 हो जाता है, प्लस ये नीचे का रेक्टेंगल जो बना है इसका निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 4 हो गया एक साइड में और 0.4 हो गया एक साइड में, ये 4 इस साइड में हो गया, 0.4 इस साइड में हो गया, प्लस ये जो दिया है कैसा हो गया रेक्टेंगल हो जा रहा है, 4 से 8 जाएगा तो कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 0.4 हो जाएगा। समझ में आ गई बात। ये हो गया 4 से 8 चलेंगे तो कितना हो जाएगा 4 और हाइट 0.4, और ये दिया है 0 से 4 ये भी है और ये भी 0.4, तो यानी कि 4 इंटू 0.4। अब चलिए लगे हाथ इसको सॉल्व कर दीजिए, तो वैल्यू हो गया भी फाइनल माइनस कितना हो जाएगा 2.4 हो जाएगा।
और ये कितना हो जाएगा वैल्यू यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे, चार और दो होगा छह डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई कितना है जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, प्लस में कितना हो जाएगा, चार से चार करोगे सोलह यानी कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू, चार से चार करोगे सोलह कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू हो जाएगा, दो से कर देंगे तो कितना हो जाएगा थ्री टाइम्स हो जाएगा, टू से हो जाएगा थ्री टाइम्स, यानी कि थ्री टू जा सिक्स, तो वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स प्लस में one point six, one point six कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट टू होगा कि नहीं होगा, यानी कि भी फाइनल बराबर टू पॉइंट फोर प्लस में कितना हो जाएगा point three point six plus point six यानी कि थ्री पॉइंट एट हो जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी कितना हो जाएगा, आठ और चार ऐड करोगे बारह हो जाएगा, दो एक हो गया थ्री टू फाइव और वन कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा ना, थ्री टू फाइव और वन कितना होगा सिक्स, तो वैल्यू आ जाएगा six point two metre per second. कितना आ जाएगा value six point two metre per second. बहुत ही आसानी से कैलकुलेट होकर ये वैल्यू है मेरा यहाँ पे आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं है, बहुत बढ़िया, दैट्स ग्रेट। क्वेश्चन नाइनटीन, ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। The particle is moving along a straight line such that its velocity varies with position as shown in the figure, then acceleration of particle at x equals to 10 कितना हो जाएगा, x बराबर 10 पे कितना हो जाएगा, ध्यान से देखना बात, यहाँ से x बराबर 10 इस जगह पे आ जाएगा, तो पहले तो आपको ये निकालना पड़ेगा कि x बराबर 10 पे वेलोसिटी का वैल्यू कितना हो जाएगा, ठीक है। कैसे निकालते हैं, थोड़े अच्छे सवाल की कैटेगरी में ये मेरा जो क्वेश्चन है वो आता है। देखो ध्यान से, ये graph देख के लग रहा है स्ट्रेट लाइन है, यानी कि y बराबर क्या दिया है, mx प्लस c दिया है, y एक्सिस पे वेलोसिटी कितना दिया है, v दिया है, स्लोप का वैल्यू लिखोगे तो नेगेटिव हो जाएगा ना, ये graph का एंगल जो बन रहा है नेगेटिव हो जा रहा है, नब्बे से ज्यादा है। स्लोप कितना होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस, यानी कि जो इसका स्लोप का वैल्यू हो जाएगा बीस बटा कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा ना, पांच से करोगे तो चार हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, मतलब स्लोप का वैल्यू हो जाएगा four by three, X axis पे एक्स दिया है और प्लस जो सी का वैल्यू दिया है कितना पे कट किया, ये इधर आ गया, कितना आ गया ट्वेंटी आ गया, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। तो जो एक्सेलरेशन ए का वैल्यू होता है ना यार, ये वैल्यू होता है v times dv by dx हो जाता है, v times dv by dx हो गया और ये वैल्यू कितना हो गया, ये वैल्यू हो गया मेरा स्लोप हो गया। वेलोसिटी का वैल्यू रख दो कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री हो जाएगा, इंटू में एक्स हो जाएगा, प्लस में ट्वेंटी हो जाएगा, and dv by dt slope का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस फोर बाई थ्री। इसको अंदर भेजोगे तो माइनस माइनस प्लस चार का सोलह, तीन का नौ हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। अब माइनस बीस से चार करोगे तो अस्सी बटा कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा ना, चार से चार हो गया सोलह डिवाइडेड बाई नाइन एक्स हो गया, माइनस अस्सी बटा तीन हो जाएगा। एक्स का वैल्यू कितना बोला है टेन बोला है, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू टेन रखेंगे तो सोलह इंटू दस एक सौ साठ बटा में नौ माइनस अस्सी बटा में तीन, एक सौ साठ करने के लिए दो से ऊपर दो से नीचे कर दिए, एक मिनट, नीचे में नाइन करने के लिए नीचे में तीन कर दिए, ऊपर में तीन कर दिए, तो वैल्यू हो गया एक सौ साठ माइनस आठ से तीन करोगे चौबीस, दो सौ चालीस डिवाइडेड बाई नाइन हो जाएगा, तो कितना हो गया एक सौ साठ हो गया और दो सौ चालीस हो गया, तो ये हो गया जीरो, और दस छह में से चार घटा दोगे तो कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, छह से चार घटा तो कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, दो सौ चालीस घटाना, सॉरी, ऐसे तुम्हारा वैल्यू हो जाएगा चालीस चालीस अस्सी हो जाएगा ना, ये वैल्यू डायरेक्टली लगा दो ना, अस्सी हो जाएगा, निगेटिव में अब डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा नाइन, अब माइनस अस्सी बटा नौ करोगे तो कितना हो जाएगा, नौ से नौ में करते तो कितना हो जाता, एटी वन हो जाता था, नाइन से थोड़ा कम, नाइन से थोड़ा कम ऑप्शन नंबर थ्री दिख रहा माइनस एट पॉइंट नाइन, मतलब वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस एट पॉइंट नाइन हो जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यहाँ पे सॉल्व करने से मेरा मिल जा रहा है। तो ये कॉन्सेप्चुअल सवाल था, इसको एक बार फिर से देखना अच्छे तरीके से, अब जाके समझ में आएगी। बेसिक फॉर्मूला हमने यूज किया, बहुत फंडामेंटल के एक्सेलरेशन होता है v times dv by dx हो जाता है। Moving ahead to the next point, ये क्वेश्चन कह रहा है कि for which time interval average acceleration of the particle is zero whose velocity time graph is given. Again acceleration का जो वैल्यू होता है ये होता है मेरा फाइनल वेलोसिटी होता है माइनस इनिशियल वेलोसिटी होता है डिवाइडेड बाय टाइम इंटरवल होता है। अगर एक्सेलरेशन जीरो हो गया, एवरेज एक्सेलरेशन का वैल्यू जीरो हो गया, इसका मतलब ये होता है कि फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी कैसा हो जा रहा है, सेम हो जा रहा है। और ये तभी पॉसिबल है जब वेलोसिटी का वैल्यू दोनों का सेम हो जाए। तो जरा देखो ध्यान से, एक पॉइंट ये हो जा रहा है, एक पॉइंट ये हो जा रहा है, ये दो जगह पे वेलोसिटी सेम दिया है। यहाँ पे एक और graph का पोजीशन मिल जा रहा है मेरे को, ये पोजीशन और ये पोजीशन दोनों जगह पे वेलोसिटी का वैल्यू कितना दिया, पंद्रह दिया है। ये पोजीशन दिया इसके लिए टाइम टी वन दिया है, ये पोजीशन दिया इसके लिए टाइम कैसा दिया, टी थ्री दिया हुआ है। तो टी वन और टी थ्री के बीच में निकालेंगे, T one and T three पे निकालेंगे तो यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो सेम हो जा रहा है, तो चेंज इन वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, तो एवरेज जो एक्सेलरेशन का वैल्यू आ जाएगा इसका कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, बिकॉज एवरेज एक्सेलरेशन होता है change in velocity by time taken. तो टी वन पे वेलोसिटी वही है, टी थ्री पे वेलोसिटी वही दी है, यानी कि T one T three interval होगा। यहाँ पे जो मेरा एवरेज एक्सेलरेशन यहाँ पे आ रहा है वो जीरो हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा जो graph का कॉन्सेप्ट होगा आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इस पे कुछ सिलेक्टेड थोड़े और कॉन्सेप्चुअल सवाल कल करेंगे हम लोग, उसके बाद graph में आपका कभी भी किसी भी क्वेश्चन में किसी तरह का डाउट नहीं होगा। So tomorrow will do few conceptual question based on graph. आपका ये जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद हम वर्टिकल मोशन पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो आपको ये पूरा graph का सेशन बनाने के लिए बहुत मेहनत लगा अच्छे तरह से क्वेश्चन को अरेंज करने के लिए। तो क्या आपका कॉन्सेप्ट पहले से बेटर हुआ, क्वेश्चन को और कॉन्फिडेंटली अप्रोच कर पाते हो, पूरा का पूरा लॉजिक अच्छे से क्लियर हुआ, जैसा भी लगा बताइएगा जरूर, उसी के अकॉर्डिंग फिर आगे का तैयार किया जाएगा आपके लिए, सो that आपका अंडरस्टैंडिंग अच्छा हो जाए, सवाल क्विकली बना सको और सबके लिए आपको टाइम बहुत कम लगाना पड़े। So thank you so much for being till the end. अगर आप यहां तक पहुंच गए हो तो, और कैसा लगा बताना भूलना नहीं। So thank you and bye bye.